हेलो फ्रेंड्स, मैं रूपाली, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के सामने Diabetes का वेज और नॉन वेज डाइट बताने वाली हूँ। सबसे पहले हमारे बॉडी को carbohydrates, protein, fat, mineral, water इन सब की ज़रूरत होती है। इसी के साथ Diabetes के व्यक्ति को 40% कार्बोहाइड्रेट्स, 40% प्रोटीन और 20% फैट की ज़रूरत होती है। और Diabetes के व्यक्ति को low glycemic index food intake करना चाहिए। इसी के साथ Diabetes के व्यक्ति को दिन में छः मील में खाना खाना है। तो चलिए आज हम देखते हैं Diabetes का डाइट।
तो सबसे पहले हम देखेंगे Diabetes का वेज डाइट जो हमने 1300 कैलोरीज का बनाया हुआ है। अर्ली मॉर्निंग सिक्स ओ क्लॉक दस आलमंड्स और चार वॉलनट लेना है, या फिर आप फ्रेश कोकोनट वाटर भी पी सकते हैं। उसके बाद आप एक घंटा वॉकिंग कर सकते हैं। सेवन फाइव ए एम को आप एक गिलास गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पी सकते हैं, या फिर एक कप ब्लैक टी गुड़ के साथ ले सकते हैं। उसके बाद ब्रेकफास्ट साढ़े आठ बजे लेना है। ब्रेकफास्ट में हम लोग इडली सांभर या फिर डेढ़ सौ ग्राम पनीर भुर्जी या फिर मिल्क दलिया या बेसन चीला या एक ग्लास मिल्क ले सकते हैं। उसके बाद मिड मॉर्निंग इलेवन ओ क्लॉक को हम एक ग्लास बटर मिल्क या फिर 50 ग्राम स्प्राउट जो अंक-, अंकुरित किए गए होते हैं वह स्प्राउट हमें 50 ग्राम लेना है। उसी के साथ आप फ्रेश फ्रूट्स ले सकते हैं। और Diabetes के व्यक्ति चार फ्रूट्स को अवॉइड करना है। पहला है गुआवा, सेकंड चीकू, थर्ड बनाना और फोर्थ है कस्टर्ड एप्पल। यह चार फल आपको नहीं खाना है। हमारा लंच डेढ़ बजे हो सकता है। डेढ़ बजे हम एक ग्लास बटर मिल्क ले सकते हैं, उसके साथ एक बाउल सैलड। सैलड में हम लोग दो कुकुम्बर, एक टोमेटो, एक बीट और दो कैरेट ले सकते हैं। इसके साथ एक बाउल दाल, एक बाउल सब्जी और डेढ़ रोटी हम ले सकते हैं। रोटी भी हम बाजरे की या फिर नाश्ते की रोटी ले सकते हैं, चपाती हमें नहीं लेना है। उसके साथ हमें एक बाउल ब्राउन राइस लेना है, वाइट राइस नहीं लेना है। उसके बाद इवनिंग में हमें फोर थर्टी पी एम को एक ग्लास बटर मिल्क लेना है और उसके साथ एक बाउल रोस्टेड चना भी खाना है। उसके बाद फाइव टू सिक्स हमें वॉकिंग करना है या फिर योगा भी कर सकते हैं आप लोग। योगा होने के बाद सिक्स थर्टी को हम सीजनेबल फ्रूट्स खा सकते हैं। फ्रूट्स खाना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम जब भी वॉकिंग करते हैं तो हमारे बॉडी में जो भी ग्लूकोज लेवल होता है वो डाउन हो जाता है, उसको हमें मेंटेन करने के लिए फ्रूट्स खाना ज़रूरी होता है। इसी के साथ आप होममेड सूप भी ले सकते हैं एक बाउल। होममेड सूप में आप वेज सूप ले सकते हो, टोमेटो सूप ले सकते हो या फिर कॉर्न सूप भी ले सकते हो। उसके बाद एट पी एम को हमें एक गिलास बटर मिल्क, एक बाउल सैलड। सैलड मैंने जैसे दोपहर में आपको बताया है वैसे ही लेना है। उसके बाद एक बाउल दाल, एक बाउल सब्जी और एक रोटी लेना है, या फिर आप ओट्स भी ले सकते हो। उसके बाद हमें दस पी एम को हल्दी का दूध एक गिलास भर पीना है।
उसी के साथ हमें अभी लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फ़ूड, मैंने ऊपर जो बनाया बताया हुआ था कि Diabetes के व्यक्ति को low glycemic index food intake करना चाहिए, तो वो फूड कौन से हैं मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आता है हरी सब्जियां, उसके बाद मूंग दाल, काले चने, सोयाबीन, राजमा, ब्राउन राइस और अंडे का सफ़ेद वाला भाग। यह फूड आप रेगुलर अपने आहार में ले सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे Diabetes का नॉनवेज डाइट, जो कि मैंने बनाया हुआ है पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से सोलह सौ कैलोरीज़ का। सबसे पहले हम लोग अर्ली मॉर्निंग सिक्स ओ क्लॉक को दस आलमंड और फोर वॉलनट लेंगे या फिर फ्रेश कोकोनट वाटर ले सकते हैं। सिक्स टेन से सिक्स, सेवन टेन को हम वन आवर्स तक वॉकिंग करेंगे या फिर सूर्य नमस्कार कर सकते हो। अगर आप लोगों को नी में पेन है तो आप लोग सूर्य नमस्कार ना करें, आप लोग वॉकिंग ही करें, बेटर है। वॉकिंग भी करते समय आपको धीरे-धीरे करना है, जैसे कि आपके नीज पर कोई भी प्रेशर ना आए। सेवन फिफ्टीन ए एम को हमें एक गिलास गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पीना है या फिर आप एक कप गुड़ वाली ब्लैक टी भी पी सकते हैं। उसके बाद ब्रेकफास्ट में हमें साढ़े आठ बजे दो उबले हुए अंडे लेना है या फिर दो तीन अंडों का एक भुर्जी बनाकर ले सकते हैं या फिर दो तीन अंडों का आप एक ऑमलेट भी बनाकर ले सकते हैं। उसके बाद एलेवन ए एम को हमें कोई भी सीजनेबल फ्रूट्स खाना है, जैसे मैंने वेज डाइट में बताया हुआ है, वो फ्रूट छोड़कर आपको बाकी के फ्रूट्स खा सकते हैं। उसके बाद लंच में हमें एक बजे सौ ग्राम चिकन सैलड या फिर 120 ग्राम फिश करी या फिर 150 ग्राम चिकन चिली फ्राई या इसी के साथ आप एक गिलास टोमेटो सूप भी ले सकते हैं। फाइव पी एम को हम कोई भी सीजनेबल फ्रूट्स ले सकते हैं या फिर दो उबले हुए अंडे ले सकते हैं या फिर ग्रीन टी ले सकते हैं। फाइव थर्टी से लेकर हमें सिक्स थर्टी तक हाफ आवर्स वॉकिंग करना है और हाफ आवर्स हमें योगा करना है। उसके बाद डिनर, डिनर हमें साढ़े आठ बजे करना है, साढ़े आठ से पहले ही हमें डिनर करके लेना है, उसके बाद हमें डिनर नहीं करना है। सौ ग्राम चिकन और उसके साथ स्पिनेच सैलेड लेना है या फिर दो कप ग्रिल्ड स्पिनेच ले सकते हैं, उसके साथ ब्रोकोली प्लस मशरूम ले सकते हैं या फिर सौ ग्राम फ़िश ले सकते हो या फिर आप एक कप मशरूम सूप ले सकते हो और एक कप ब्रोकोली सूप भी ले सकते हो।
तो चलिए हम लोग देखते हैं कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स। सबसे पहले Diabetes के व्यक्ति को कोई भी डाइट लेने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर या डाइटिशियन की सलाह लेनी चाहिए। Diabetes के व्यक्ति को दिन में तीन से साढ़े तीन लीटर पानी पीना चाहिए। Diabetes के व्यक्ति को हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार अपना ब्लड शुगर लेवल चेक करना चाहिए। इसी के साथ Diabetes के व्यक्ति को लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड लेना चाहिए। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड मतलब हरी सब्जियां, सोयाबीन, राजमा, ब्राउन राइस, अंडे का सफ़ेद वाला भाग, इन सब चीज़ों का अपने आहार में समावेश करना चाहिए। Diabetes के व्यक्ति को अगर यूरिक एसिड की प्रॉब्लम हो तो वह व्यक्ति स्प्राउट ना खाए। स्प्राउट के अलावा आप फ्रूट्स खा सकते हो।
समर सीज़न में आप बटर मिल्क नॉर्मल पी सकते हो। सर्दी और बारिश के दिनों में आप बटर मिल्क थोड़ा सा पतला बनाकर पी सकते हो। आप यह डाइट करके देखें और अपना ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रखें। अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।